पश्चिम Bengal में चुनावी नतीजों के बाद हुई हिंसा को लेकर बॉलीवुड एक्टर और भाजपा नेता mithun chakraborty ने एक ट्वीट किया है। अपने पोस्ट में mithun chakraborty ने कहा है कि Bengal जल रहा है, यह सब रोको। एक्टर ने अपने पोस्ट में लिखा है कि चुनाव के बाद से Bengal जल रहा है, कृपया इस हिंसा को रोकें। मानव जीवन राजनीति की तुलना में अधिक महत्वपूर्ण है, कृपया उनके परिवारों के बारे में सोचें और इस हिंसा को रोकें। mithun chakraborty के इस पोस्ट पर बॉलीवुड एक्टर कमाल आर खान उर्फ KRK ने भी रिएक्ट किया है और कहा है कि सर, क्या आप ज़रा इस बात को साफ करेंगे कि आप ये हिंसा रोकने वाली बात किससे कह रहे हैं। वहीं पश्चिम Bengal सरकार अभी चुनाव आयोग द्वारा चल रही है, लेकिन अपने अपने ट्वीट में ईसी के बारे में एक ट्वीट तक नहीं किया है। क्या आप राज्यपाल से इसे रोकने के लिए कह रहे हैं? वहीं mithun chakraborty के इस पोस्ट पर ट्विटर यूजर ने भी ढेरों रिएक्शन देने शुरू कर दिए हैं। सुरेंद्र सिंह नाम के यूजर ने कहा है कि टिकैत को नहीं रोक सके, शाहीन बाग नहीं रोक सकते, किसान आंदोलन नहीं रोक सकते, 26 जनवरी दंगा नहीं रोक सकते, विपक्षी फेक न्यूज़ नहीं रोक सकते, हिंदुओं की होती हत्या नहीं रोक सकते, Bengal में अपने कार्यकर्ताओं की हत्या का बदला नहीं ले सकते, फिर क्यों मरे लोग आपके लिए, भाड़ में जाए ये bjp. वहीं एक यूज़र ने लिखा है कि मैं सोच रहा हूं कि अगर ये सब फेक नहीं है तो इलेक्शन कमीशन को इस पर कड़ा कदम उठाना चाहिए। क्या कोई आइडिया है कि ईसी क्या कर रही है? वहीं एक और यूज़र ने लिखा है कि बहुत देर लगा मुंह खोलने में। एक यूज़र ने mithun chakraborty से पूछा और आप क्या कर रहे हैं? वहीं एक और यूज़र ने लिखा है कि कैसा मजबूत नेतृत्व, Bengal में कार्यकर्ताओं को आग में झोंक कर हम घर आ गए हैं, वोट की सफल मत उगाइए, राष्ट्रपति शासन लगाइए। राजीव शर्मा नाम के यूज़र ने कहा है कि शपथ लेने वाली ममता बनर्जी, राष्ट्रपति शासन लगाना चाहिए। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिखिए। बाकी और खबरों के लिए जुड़े रहिए SPN9 news के साथ।